हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे CBSE बोर्ड परीक्षा 2021 में नए पैटर्न के हिसाब से जो आपका प्रश्न पत्र आएगा उसके भाग डे यानी कि पार्ट ई के ऊपर आधारित पाँच नंबरों वाले स्रोत आधारित प्रश्न यानी कि सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पाँच पाँच अंक के तीन प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं, तो इस तरह से आपके पास पंद्रह अंकों का जो स्रोत आधारित प्रश्न है वो इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि नीचे दिए गए स्रोत को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उसके पश्चात दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इसका जो शीर्षक है वो है अब तक खोजी गई प्राचीनतम प्रणाली यानी कि the oldest system discovered so far. तो जैसा कि स्रोत में दिया गया है तो इसमें नालियों के विषय में यानी कि जो सिंधु घाटी सभ्यता के अंदर जो नालियाँ मिली हैं मोहनजोदड़ो में, तो उनके विषय में मैके लिखते हैं कि निश्चित रूप से ये अब तक खोजी गई सर्वथा संपूर्ण प्रणाली है और हर आवास जो है उसको गली से जोड़ा गया था। तो मुख्य नाले जो हैं वो गारे में जमाई गई ईंटों से बने थे और इन्हें ऐसी ईंटों से ढका गया था जिन्हें सफाई के लिए हटाया जा सके। कुछ स्थानों पर ढकने के लिए चूना पत्थर की पट्टिकाओं का प्रयोग किया गया था। घरों की नालियाँ पहले एक हौदी या मलकुंड में खाली होती थी जिसमें ठोस पदार्थ जमा हो जाता था। बहुत लंबे नालों में कुछ अंतरालों पर सफाई के लिए हौदियाँ बनाई गई थी। यह पुरातत्व का एक अजूबा ही है कि मलबे मुख्यतः रेत के छोटे-छोटे ढेर सामान्यतः निकासी के नालों के अगल-बगल पड़े मिले हैं, जो दर्शाते हैं कि नालों की सफाई के बाद कचरे को हमेशा हटाया नहीं जाता था। तो ये अर्नस्ट मैके ने अपनी पुस्तक अर्ली इंडस सिविलाइजेशन 1948 के अंक में लिखा है। तो जल निकासी प्रणाली जो है वो केवल बड़े शहरों तक ही सीमित नहीं थी, बल्कि यह कई छोटी बस्तियों में भी मिली थी। उदाहरण के लिए लोथल में आवासों के निर्माण के लिए जहां कच्ची ईंटों का प्रयोग होता था, यानी कि घर बनाने के लिए कच्ची ईंटों का प्रयोग किया वहां पर, वहीं नालियां जो हैं वो पक्की ईंटों से बनाई गई थी। तो इससे ये पता लगता है कि नालियों का कितना महत्व ये लोग रखते थे। तो यहाँ तीन प्रश्न दिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक है, किसी एक कारण का उल्लेख कीजिए कि मैके ने क्यों कहा कि निश्चित रूप से यह अब तक खोजी गई सर्वथा संपूर्ण प्रणाली है। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि यह अब तक खोजी गई सभी निकास प्रणालियों में सबसे संपूर्ण और योजनाबद्ध निकास प्रणाली है, जिसको ग्रिडनुमा बनाया गया था और ढककर रखा जाता था। यानी कि ये जो है अपने आप में जो भी अभी तक प्रणालियाँ ढूंढी गई हैं उनमें सबसे आधुनिकतम और जो है ज़्यादा साइंटिफिक तरीके से, प्लान्ड तरीके से, योजनाबद्ध तरीके से बनाई गई प्रणाली थी। तो इसीलिए मैके ने इसको जो है अब तक की सर्वदा संपूर्ण प्रणाली कहा।
क्वेश्चन नंबर दो जो है वो इस प्रकार है कि जालीनुमा यानी कि ग्रीड जो नमूना प्रणाली है जो कि निचले शहर में था को परिभाषित कीजिए, इसकी एक विशेषता का वर्णन भी कीजिए। तो इसका उत्तर होगा कि जालीनुमा प्रणाली का अर्थ ये है कि सड़कें और गलियाँ एक दूसरे को समकोण पर काटती थी और सीधी सरल रेखा में बनी थी, यानी कि जालियाँ जो नुमा, जैसे जाली में आप जानते हैं कि तारें इस तरह से सीधी होती हैं और फिर इस तरह से 90 डिग्री पर उनको दूसरी जालियाँ की तारें काट रही होती हैं, तो इस तरह से ये जालीनुमा यानी कि ग्रिड प्रणाली थी। तो सड़कें और गलियाँ दोनों ही इस तरह से काटती थी कि एक दूसरे को 90 डिग्री का एंगल बनाती थी और सीधी सरल रेखा में जाती थी। क्वेश्चन नंबर तीन है कि घरेलू निकास प्रणालियों की विशेषताओं का वर्णन कीजिए। घरेलू निकास प्रणाली की विशेषता थी कि प्रत्येक घर का अपना स्नानागार होता था जिसमें ईंटों का जो फर्श लगा होता था, जिसकी नालियाँ दीवार के माध्यम से सीधे सड़क की नालियों से जुड़ी होती थी, यानी कि स्नानागार जो है वो दीवार के पास बनाया जाता था, बाहर वाली दीवार के पास, जिससे कि जो उसका पानी है वो सीधे सड़क की नाली से जोड़ा जा सके। अब अगला जो स्रोत बेस्ड प्रश्न है वो क्वेश्चन नंबर 28 है कि नीचे दिए गए स्रोत को सावधानी पूर्वक अध्ययन कीजिए और उसके पश्चात दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। इसका शीर्षक है मुगल शहजादी जहां आरा की तीर्थ यात्रा सोलह सौ तिरालीस। तो जो ये सोर्स है वो इस प्रकार है कि निम्नलिखित गद्यांश जहां आरा द्वारा रचित शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी मुनीस अल अखा यानी कि आत्मा का विश्वस्त से लिया गया है, यानी कि इस रचना को मुनीस अल अखा जो कि शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की जीवनी है और जिसको लिखा जो था वो जहां आरा ने था। तो मुनीसुल अखा का अर्थ है आत्मा का विश्वस्त, तो ये उससे लिया गया है। तो अल्लाह ताला की तारीफ के बाद यह फ़कीरा जहां आरा, फ़कीरा जो है स्त्रीलिंग है फ़कीर का, तो राजधानी आगरा से अपने पिता बादशाह शाहजहां के संग पाक और बेजोड़ अजमेर के लिए निकली। मैं इस बात के लिए वायदा परस्त थी, यानी कि वायदा कर रखा था मैंने जिस बात के लिए, वो ये था कि हर रोज़ हर मुकाम पर मैं दो बार की अख्तियारी नमाज अदा करूँगी। बहुत दिन हो गए, तो बहुत दिन उसके बाद है कि मैं रात को बाघ के चमड़े पर नहीं सोई, क्योंकि बाघ का चमड़ा काफ़ी मुलायम होता है और क्योंकि जहां आरा जो है एक राजकुमारी थी, तब भी उन्होंने बाघ के चमड़े पर वो नहीं सोई और अपने पैर जो है उन्होंने मुकद्दस दरगाह की तरफ नहीं फैलाए, ना ही मैंने अपनी पीठ उनकी तरफ की। मुकद्दस का मतलब पवित्र होता है, तो पवित्र दरगाह की तरफ ना तो उन्होंने अपने पैर किए और ना ही कभी उसकी तरफ पीठ करी, और मैं पेड़ के नीचे ही अपना पूरा दिन गुजारती थी। वीरवार को रमज़ान के मुकद्दस महीने के चौथे रोज़ मुझे चिराग और इत्र में डूबे दरगाह की ज़ियारत की खुशी हासिल हुई।
यानी कि उन्हें जो वहाँ पर जाने का जो मौका मिला दरगाह में, वो रमज़ान का दिन था, वीरवार का, रमज़ान के महीने का बृहस्पतिवार का दिन था, तो उसमें वो वहाँ पहुँच सकी। चूँकि दिन की रोशनी की एक घड़ी बाकी थी, मैं दरगाह के भीतर गई और अपने जर्द चेहरे को चौखट की धूल पर रगड़ा। तो यहाँ जो आपको ये बता दें कि क्योंकि दिन में ही, दिन की रोशनी में ही दरगाह में जाने की इजाज़त होती है और अभी थोड़ा दिन बाकी था, एक घड़ी बाकी थी, इसीलिए जो जहाँ आरा कह रही हैं कि मैं बड़ी खुशकिस्मत थी कि अभी कुछ समय बाकी था, इसलिए दरगाह के भीतर जाने का उन्हें मौका मिला और उन्होंने अपने चेहरे को जो है वो चौखट की धूल पे रगड़ा, यानी कि उनके लिए जो धूल थी चौखट की, जो वहाँ आने वाले यात्रियों के पैरों की धूल थी, उसको उन्होंने रगड़ा, उसको पवित्र समझ के दरवाजे से, से मुकद्दस दरगाह तक मैं नंगे पाँव वहाँ की जमीन को चूमती हुई गई। गुंबद के भीतर रोशनी से भरी दरगाह में मैंने मजार के चारों ओर सात फेरे लिए। आखिर में अपने हाथों से मैंने सबसे उम्दा इत्र छिड़का। इत्र का मतलब सेंट या खुशबू होता है। चूँकि गुलाबी दुपट्टा जो मेरे सिर पर था मैं उतार चुकी थी, इसलिए मैंने उसे मुकद्दस मज़ार के ऊपर रख दिया। अब क्वेश्चन एक है कि क्या आपको पता है कि दरगाह पर कोई और शाही आगंतुक गया था, यानी कि और भी कोई विजिटर वहाँ गया था शाही परिवार का, तो उसको बताना है आपको। तो इसका उत्तर है कि शासक जो दरगाह पर गए थे वो निम्नलिखित हैं, यानी कि जो हमारे को इतिहास में पता लगता है कि और कौन-कौन से लोग यहाँ गए थे, तो है वो है मोहम्मद बिन तुगलक, सुल्तान गयासुद्दीन खलजी मालवा के, यानी कि पहले जो खलजी वंश के संस्थापक थे गयासुद्दीन, वो मालवा के शासक थे, यानी कि दिल्ली सल्तनत के जब तक वो सुल्तान नहीं बने थे उससे पहले मालवा जो कि गुजरात में वहाँ के शासक थे, तो उस समय वो मालवा के शासक रहते हुए वहाँ पर गए थे। इसके अलावा महान अकबर भी यहाँ पर गए थे। क्वेश्चन नंबर दो है कि इस स्रोत के संदर्भ में जियारत के विचार का परीक्षण कीजिए। तो इसका उत्तर इस प्रकार है कि स्रोत के संबंध में जियारत का मतलब है पहला, सूफी संतों की मज़ार पर तीर्थ यात्रा करना, और दूसरा है सूफी संतों की बरकत पाने की आशा करना। तो विभिन्न धर्मों, जातियों और विभिन्न सामाजिक वर्गों के लोग दरगाह के प्रति श्रद्धा व्यक्त करते थे, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम या किसी भी जाति का हो या समाज के अलग-अलग वर्गों का हो, यानी कि चाहे वो फ़कीर हो या बादशाह हो, वो दरगाह के प्रति अपनी श्रद्धा रखते थे।
क्वेश्चन नंबर तीन है कि दर्शक किस प्रकार दरगाह पर अपना सम्मान प्रदर्शित करते थे, इसका वर्णन कीजिए। तो उत्तर है कि भक्त अपनी श्रद्धा जो है जिक्र या फिर सभा यानी कि श्रवण करना यानी आध्यात्मिक संगीत की महफिल के द्वारा ईश्वर की उपासना में विश्वास रखते थे। तो इस तरह से विभिन्न तरीकों से जो है वो अपनी श्रद्धा जो है वो दरगाह के प्रति व्यक्त करते थे। नाच और संगीत भी ज़ियारत का एक हिस्सा था। ख़ास तौर पर कव्वाली द्वारा प्रस्तुत रहस्यवादी गुणगान जो थे, जिन पर परमानंद की भावना को उभारा जा सके, वो भी एक तरीका था अपनी श्रद्धा को व्यक्त करने का। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसका शीर्षक है, राष्ट्रीय भाषा की क्या विशेषताएं होनी चाहिए। तो गद्यांश है कि अपनी मृत्यु के कुछ माह पहले महात्मा गांधी ने भाषा के प्रश्न पर अपने विचार दोहराते हुए कहा था कि यह हिंदुस्तानी ना तो संस्कृत निष्ठ हिंदी होनी चाहिए, यानी कि संस्कृत के ऊपर आधारित हिंदी नहीं होनी चाहिए, और ना ही फारसी निष्ठ उर्दू, यानी कि फारसी के ऊपर आधारित उर्दू, यानी कि दोनों ही भाषाएं इस तरह से हिंदुस्तानी भाषा को इस तरह से लिया जाना चाहिए कि वो अकेली ना तो हिंदी के ऊपर आधारित हो ना उर्दू के ऊपर, यह दोनों का सुंदर मिश्रण होना चाहिए। उसे विभिन्न क्षेत्रीय भाषाओं से शब्द कहकर उधार लेने चाहिए। विदेशी भाषाओं से ऐसे शब्द लेने में कोई हर्ज नहीं है जो हमारी राष्ट्रीय भाषा से अच्छी तरह और आसानी से घुल मिल सकते हैं। इस प्रकार हमारी राष्ट्रीय भाषा एक समृद्ध और शक्तिशाली भाषा होनी चाहिए जो मानवीय विचार और भावनाओं के पूरे समुच्चय को अभिव्यक्ति दे सके और खुद को हिंदी और उर्दू में बांध लेना देशभक्ति की भावना और समझदारी के विरुद्ध एक अपराध होगा। यानी कि वो चाहते थे कि भाषा को देशभक्ति का आधार नहीं बनाना चाहिए, बल्कि भाषा जो है वो क्योंकि विचारों की अभिव्यक्ति के लिए होती है, मानवीय भावनाओं को व्यक्त करने के लिए, विचारों को व्यक्त करने के लिए होती है, इसीलिए हिंदी या उर्दू में देशभक्ति की भावना को बांधना समझदारी के विरुद्ध अपराध मानते थे वो। क्वेश्चन नंबर एक है, बहुसांस्कृतिक से क्या अभिप्राय है? तो यहाँ बहुसांस्कृतिक शब्द का क्या अर्थ है वो बताना है। तो बहुसांस्कृतिक भाषा से अभिप्राय जो है वो निम्नलिखित है। पहला कि एक लोकप्रिय भाषा जिसका प्रयोग भारत के अधिकांश लोग करते हैं। दूसरा जो है वो ये होगा कि एक संयुक्त भाषा जो कि विभिन्न संस्कृतियों के आदान प्रदान से बनी हो। क्वेश्चन नंबर दो है, स्रोत के संदर्भ में राष्ट्रीय भाषा की क्या विशेषताएं होनी चाहिए? तो इसका उत्तर है, स्रोत के संदर्भ में राष्ट्रीय भाषा की निम्नलिखित विशेषताएं होनी चाहिए।
पहला है कि यह ना तो संस्कृतनिष्ठ हिंदी होनी चाहिए, ना ही फारसीनिष्ठ उर्दू, यह दोनों का सुंदर मिश्रण होना चाहिए। दूसरा यह है कि उसे विभिन्न क्षेत्रीय भाषाओं से खुलकर शब्द उधार लेने चाहिए। और तीसरा है कि विदेशी भाषाओं से ऐसे शब्द लेने में कोई हर्ज नहीं है जो हमारी राष्ट्रीय भाषा से अच्छी तरह और आसानी से घुल मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, भाषा समिति की रिपोर्ट ने देशभक्ति की भावना को बढ़ावा दिया, कारण बताएँ। इसका उत्तर है कि समिति ने निम्नलिखित सुझाव दिए। पहला कि समिति ने सुझाव दिया कि देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी भारत की राजकीय भाषा होगी। दूसरा है, परंतु इस फार्मूले को समिति ने घोषित नहीं किया था। समिति का मानना था कि राष्ट्रभाषा बनाने के लिए धीरे धीरे आगे बढ़ना चाहिए। केवल पंद्रह वर्ष तक सरकारी कामों के लिए क्षेत्रीय भाषा चुनने का अधिकार होगा। इसके साथ ही ये वीडियो समाप्त हुआ। आपको ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा। अगले वीडियो में मैप आधारित प्रश्न लेकर, यानी कि क्वेश्चन नंबर तीस लेकर आपके सामने आएंगे और इस तरह से इस श्रृंखला को पूरा करेंगे। धन्यवाद।